ये वाला फेस पैक अगर आपने एक बार लगा लिया ना तो आपके चेहरे पे इतना ज़बरदस्त वाला ग्लो आएगा। सबसे अच्छी बात है कि आपको इस फेस पैक को बनाने के लिए बाहर से कुछ भी खरीदने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें आपके किचन में ही मिल जाएगी।
Welcome and welcome back to my channel. So guys, आज की वीडियो होने वाली है फेस पैक के ऊपर। सर्दियों में अक्सर हमारी जो स्किन है ना वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, बहुत ज़्यादा फटी फटी सी हो जाती है, इसमें कोई चमक नहीं रहती, कोई साइन नहीं रहता है। तो आज मैं ऐसा homemade face pack लेके आई हूँ और ये फेस पैक बनाने के लिए आपको बाहर से कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। सारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं ना इसके किचन में ही आपको मिल जाएंगे। अगर आपने ये वाला फेस पैक लगा लिया अपने फेस पे तो आपके जो फेस पे जो चमक चली गई है ना वो चमक वापस आएगी। फेस पे जो टैनिंग हो गई है उसको वो रिड्यूस करेगा एंड झाइयाँ हो गई हैं, पिगमेंटेशन हो गई है, उनको बहुत अच्छे से ये रिड्यूस करेगा एंड अनइवन स्किन को इवन करेगा, एक ग्लो प्रोवाइड करेगा। आपकी स्किन धीरे धीरे ग्लोइंग बनने लग जाएगी और एक बहुत अच्छे से एक शाइन प्रोवाइड करेगा ये वाला फेस पैक। तो आप ज़रूर ये वाला फेस पैक ट्राई कीजिएगा। स्किन पे सन बर्न हो जाता है, हम सनस्क्रीन नहीं लगाते हैं, इसकी वजह से हमारे फेस पे टैनिंग हो जाती है, वो टैनिंग को भी दूर करेगा। अच्छा ये फेस पैक है, आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। चलिए देख लेते हैं इस फेस पैक को कैसे बनाना है और यूज़ कैसे करना है, इसके रिजल्ट कैसे।
सो गाइज़, इस फेस पैक को बनाने के लिए मैंने एक बाउल लिया है और बाउल में ले लिया है एक चम्मच बेसन, जो चने का आटा होता है वो लिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है हाफ चम्मच हनी, जो शहद होता है उसको लिया है। हनी मैंने लिया है पतंजलि का। और उसके बाद मैंने एक चुटकी हल्दी डाली हुई है। अगर आपको हल्दी सूट करती है तो आप डालिए, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है कच्चा दूध। इन सभी को डाल के अच्छे से पेस्ट बना लेना है, एक थिक पेस्ट बनाना है इस तरह से। सो इस तरह से हम एक थिक पेस्ट तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा दूध और इसमें ऐड करेंगे। इस तरह से चलाते हुए एक गाढ़ा सा पेस्ट बनाना है और जितना हमें ज़रूरत अपने फेस के अकॉर्डिंग उतना ही बनाना है। अगर आपको हल्दी सूट नहीं करती है, हल्दी से ईचिंग होती है, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसमें डाल भी सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा फेस पैक बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। इस तरह से आपको भी बनाना है।
तो ये रहा हमारा फेस पैक बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। और हमें अप्लाई कैसे करना है इसको, अपने फेस को बहुत अच्छे से क्लीन कर लेना है, फेस वॉश या साबुन से या फिर बेसन से अपने फेस को बहुत अच्छे से क्लीन करना है। बिल्कुल साफ सुथरे फेस पे आपको इस फेस पैक का इस्तेमाल करना है, तभी जाके परसेंट इसका जो रिजल्ट है ना तभी आपको मिल पाएगा। तो आप चाहे तो किसी ब्रश, फेस पैक ब्रश भी आता है, उससे आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप इस तरह से अपने हैंड से इस तरह से अप्लाई करेंगे।
तो गाइस, इस फेस पैक को बनाने के लिए हमने बेसन का उपयोग किया है। बेसन हमारे चेहरे से टैनिंग को हटाता है, ऑयल जो हमारे फेस पे आ जाता है उसको हटाने में ये हेल्प करता है, डेड स्किन सेल्स जो हो जाते हैं उनको हटाता है बहुत अच्छे से, और हमारी जो स्किन है बिल्कुल टाइट बन जाती है एंड झुर्रियों को कम करता है, फाइन लाइंस को कम करता है। और इसके बाद हमने जो इसमें शहद ऐड किया, शहद जो हमारे फेस को बहुत अच्छे से नरिश करता है, एक मॉइस्चराइज़र का काम करता है, बहुत अच्छे से स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है शहद जो होता है, और एक चमक भी लाता है हमारे फेस में। उसके बाद हमने चुटकी भर हल्दी ऐड किया है। हल्दी क्या करता है, जो मुहासे हो जाते हैं हमारे फेस पे, उस एक्ने वगैरह का जो निशान होते हैं उसको हटाता है, हमारी स्किन को फेयर बनाता है। और जो कच्चा दूध हमने ऐड किया इसमें, कच्चा दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारे स्किन को फेयर बनाता है और मॉइस्चराइज भी करता है। यहाँ पे हमने पूरे फेस पे बहुत अच्छे से लगा लिया है पैक को। अब हम इसको सूखने देंगे। जब ये 80% सूख जाएगा तब इसको हम हटाएंगे। तो आप देख पा रहे होंगे मैं यहाँ पे चम्मच की हेल्प से हटा रही हूँ। बहुत अच्छे से ये हमारे स्किन को मुलायम कर दिया है और बहुत अच्छा एक ग्लो भी आ गया है। हमारी स्किन कितने अच्छे से चमक रही है। अब मैं इसे पानी से धो के आती हूँ, तब मैं इसका रिजल्ट जो है दिखाती हूँ। सो गाइस, इसे हमें सिंपल पानी से हटा देना। हटाने के बाद बहुत अच्छे से हमें इसको साफ़ कर लेना। तो आप रिजल्ट देख पा रहे होंगे, एक बहुत अच्छा चमक आ गया है मेरे फेस पे। तो इस तरह से आप भी ट्राई कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी गाइस तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके जाइएगा ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। सो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।